Hello all and welcome back again to Modern History series. Modern History series में इस सेशन में हम लोग देखने वाले हैं इंडिया का, इनफैक्ट ब्रिटिश इंडिया का relation with the neighbouring states. तो अगर हम लोग देखें सबसे पहले कि इंडिया का मैप कैसा था ब्रिटिश इंडिया के दौरान में, तो एक रफ फिगर के तौर पे अगर देखा जाए तो ये हमारी कुछ इंडिया की टेरिटरी हो जाती है जो ब्रिटिश इंडिया का पार्ट है। इसके अलावा ये आपका पार्ट आ जाएगा जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट हो जाएगा। सो this will the upper part या फिर कह लीजिए नॉर्दर्न पार्ट कुछ इस तरीके से होगा और यहाँ पर कुछ इस तरीके से पार्ट है। हालांकि इधर जो पाकिस्तान का पार्ट है ये भी इंडिया का ही पार्ट है, this is Pakistan, और उस समय ऑब्वियसली इंडिया का ही ये पार्ट है। अगर यहाँ पर आते हैं this side northern side में, तो यहाँ पर हमारा, यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है, अच्छा चलिए पहले देख लेते हैं कि आखिर में कौन-कौन से यहाँ पर स्टेट्स हैं। तो यहाँ पर देखिए ये पार्ट है जो म्यांमार का पार्ट है, और ये म्यांमार का पार्ट जो है वो डिफरेंट अलग पार्ट हुआ करता था। इसके अलावा अगर देखें we are going to use different colours, जैसे कि ये जो बीच में पार्ट है इस पार्ट को जो मैं कलर किया हूँ ये पार्ट अलग रहता था, ये नागालैंड का पार्ट था एंड this was separate, ये ग्रेटर नागालिम का पार्ट था, ये अलग था। इसके अलावा सिमिलरली अगर देखा जाए तो हमारे पास ये जो नीचे का पार्ट था ये भी अलग पार्ट था और ये मणिपुर का पार्ट था, तो this was Manipur का पार्ट। और जो आपका बचा हुआ पार्ट है अगर देखें रेड कलर में, तो ये नीचे this is, this is Myanmar का पार्ट। तो यहाँ पर आपको ये प्योरली म्यांमार का पार्ट मिल जाता है। म्यांमार के अगर नीचे आएंगे सियाम एरिया था, सियाम एरिया कहने का मतलब हो गया कि यहाँ पर this is Siam. Siam area में मेनली मलेशिया और, अ, this basically Thailand और, अ, सिंगापुर के एरिया आ जाते थे। So this is Thailand and Singapore का एरिया, सिंगापुर। तो ये एरिया आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या है। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज़ जो ध्यान रखना है, ये पार्ट, ये जो असम का पार्ट आज की डेट में है, ये उस समय अहोम कहलाता था। This is Ahom, Ahom राज्य था बेसिकली। अब यहाँ पर देखिए क्या क्या स्टेट हमारे पास है। एक हम लोगों ने देख लिया म्यांमार है जो कि नेबरिंग स्टेट है। इसके अलावा थाईलैंड वगैरह का पार्ट है, बट वो इंडिया का नेबर नहीं है क्योंकि ये इंडिया से काफ़ी दूर है। इसके अलावा अफ़गानिस्तान का एरिया होता था जो इंटरनेशनल था, मतलब कि ये आपका अफ़गान का एरिया जो है ये बाहरी पार्ट होता था, इंडिया का पार्ट नहीं था। इसके अलावा अगर देखा जाए तो हमारे पास नेक्स्ट जो पार्ट आते हैं, ब्लैक कलर ले लेते हैं चलिए, तो ये पार्ट था बेसिकली नेपाल का, तो ये आपकी नेपाल की पार्ट है। एक चीज़ यहाँ जाननी है आपको कि नेपाल के टेरिटरी में क्या-क्या था। तो देखिए नेपाल की टेरिटरी में आज की डेट का हिमाचल प्रदेश का एरिया, उत्तराखंड का एरिया, नेपाल के खुद का एरिया और भूटान का एरिया, ये पूरा का पूरा एरिया नेपाल के टेरिटरी में था। तो ये जितनी भी टेरिटरी आपको दिख रही है ये सारा का सारा पार्ट नेपाल का ही पार्ट था उस समय, और इंडिया का पार्ट यहाँ पर नहीं था एज सच। अगर वही देखते हैं कि पंजाब का क्या पार्ट है, तो ये बचा हुआ जो पोर्शन है जो नेपाल के टेरिटरी के साथ में लग रहा है, ये हालांकि आज की डेट में कई सारा पार्ट पाकिस्तान में चला गया है, तो ये इलाका पंजाब का पार्ट था। काफ़ी छोटे-छोटा मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, लेकिन फिर भी आपको एक आइडिया लग रहा होगा। जम्मू कश्मीर की टेरिटरी ऊपर होती थी जो कि सेपरेट थी। इसके अलावा अगर देखें तो और क्या हमारे पास था, इसके अलावा ऊपर इस एरिया में तिब्बत का एरिया था, ये पूरा तिब्बत का एरिया था, this is Tibet. ठीक है, तिब्बत को भी मैं ड्रॉ कर दे रहा हूँ ताकि देखिए मैप आपको बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि आखिर में कौन से एरिया किस कंट्री के पास है, अदरवाइज क्लैरिटी नहीं आएगी। इसके अलावा देखा जाए ये जो पार्ट था, बचा हुआ पार्ट, ये पार्ट ये चाइना का पार्ट था, this, this was Chinese part. तो यहाँ पर अगर देखें तो ये चाइना का पार्ट आपका आ गया। चाइना के ऊपर में क्या था, अब देखिए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की डेट में चाइना आपको बहुत बड़ी दिखती है, बट एक्चुअल में चाइना इतनी बड़ी थी नहीं। इसके ऊपर में अगर देखा जाए तो ये हालांकि ये सारा पार्ट जो है आपका तिब्बत का ही पार्ट है, इसलिए एक सेकेंड यहाँ पे रेज कर देते हैं। इसके ऊपर के पार्ट में क्या था, इसके ऊपर के पार्ट में आपका मंगोलिया का पार्ट था, तो this is Mongolian part. Mongolia के अलावा और भी यहाँ पर छोटे-मोटे पार्ट्स थे जो कि चाइना के टेरिटरी में नहीं थे, इंडिपेंडेंट थे, अलग होते थे यहाँ पर। क्लियर हो गया क्या है? So they are multiple things. एक आइडिया लगा होगा कि यहाँ पर किस किस टेरिटरी में क्या क्या है। इंडिया काफ़ी छोटा दिख रहा है, लेकिन फिर भी देख लीजिए ये पूरा का पूरा पार्ट इंडिया का ही पार्ट है, अब साउथ इंडिया में आ जाएगा। ठीक है, आइडिया लग गया कहाँ पर क्या है। इसको एक बार ड्रॉ कर लेते हैं। ये हो गया अफगान की पार्ट, ये हो गया मंगोलिया का पार्ट, ये हो गया तिब्बत का पार्ट, चाइना का पार्ट, नेपाल का पार्ट। तो अगर हम देखें इंडिया के नेबरहुड में क्या क्या है, तो इंडिया के नेबरहुड में आपको दिखेगा एक अफगानिस्तान, दूसरा तिब्बत, तीसरा नेपाल, चौथा म्यांमार। अब ऑब्वियस सी बात है इन सब के साथ में इंडिया का कोई ना कोई इशू तो हुआ होगा। इंडिया कहने का मतलब यहाँ पर हम लोग ब्रिटिश इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये सारा इशू कुछ ना कुछ हुआ ही होगा। वन बाय वन करके हम इन सारे इश्यूज को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे अफगान के साथ में क्या इशू हुआ था। एक चीज़ यहाँ पर आपको बताना होगा कि ये जो भी हम लोग नेबरिंग स्टेट के साथ में इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ रहे हैं, ये हमें केवल बहुत ही सरफेशियल पढ़ना है। एग्जामिनेशन में हमारे लिए इससे बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एग्जामिनेशन में ऐसा कभी डिटेल नॉलेज आपसे पूछी भी नहीं गई है और ना ही जितने भी रेफरेंस बुक्स हैं उसमें भी दिया गया है। फिर भी अगर आपको जानना हो डिटेल में, then you can read Rajiv Ahir book. तो राजीव अहीर की बुक आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर काफ़ी डिटेल में दिया गया है। बट देखिए पर्सनल सजेशन यही है कि आपको बहुत डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सिविल्स के एग्जामिनेशन में आपको स्मार्ट स्टडी ही करना होगा।
बहुत ज़्यादा डिटेल में उन चीज़ों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है जहाँ पर डिमांड नहीं है, और ये ऐसा एक टॉपिक ही है जहाँ पर बहुत ज़्यादा डिमांड नहीं होती है। एक सरफेशियल नॉलेज की आपको ज़रूरत है। फिर भी हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो सरफेशियल से थोड़ा सा ज़्यादा ही करेंगे। एक स्टोरी आपको बिल्डअप हो जाएगी ताकि फ्यूचर में अगर एक मेंस की भी अगर आंसर राइटिंग करनी होगी then you will be able to write those answers. फटाफट शुरू करते हैं। हम लोग बातें करेंगे पहले अफगान के बारे में, Anglo- Afghan War के बारे में। तो अफगान की टेरिटरी हम लोगों ने देख ही रखी है। अफगान के साथ में क्या है ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखिए ये अफगान के मान लेते हैं टेरिटरी है। इस अफगान के ऊपर में कौन सा एरिया था? इस अफगान के एरिया में था सेंट्रल एशिया का area. This is Central Asia का एरिया। सेंट्रल एशिया में आप लोग समझ रहे होंगे जैसे कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, है ना। इसके ऊपर में क्या है? इसके ऊपर में आपका जो एरिया है वो है रशिया का एरिया। तो this is Russian area, ये रशिया का एरिया ऊपर से आ जाएगा। क्लियर हो गया। तो होता क्या है इस दौरान में रशियन एरा में, रशिया में कौन है इस समय? जार की डायनेस्टी चल रही है यहाँ पर। तो this is Tsar dynasty. Tsar dynasty इस समय एक्सपेंड कर रही थी और सेंट्रल एशिया को आकर के इन लोगों ने कैप्चर कर लिया था। सेंट्रल एशिया को आकर के कैप्चर कर लिया था। क्यों कैप्चर किया था? सेंट्रल एशिया को इसलिए कैप्चर किया गया था क्योंकि यहाँ पर रिसोर्सेज थे। रिसोर्सेज आप लोग को पता होगा यहाँ पर नेचुरल गैस के रिसोर्सेज हैं, तो रिसोर्सेज के कारण से ही रशिया ने यहाँ पर इनको कैप्चर करके रखा हुआ था। जब रशिया ने कैप्चर किया तो ब्रिटिश इंडिया को ये डर लगा कि कहीं रशिया हमारे ऊपर भी ना अटैक कर दे, मतलब इंडिया के ऊपर भी ना अटैक कर दे। तो इस कारण से इन्होंने एडवांस में अफगान में, अफगान में एक इंडिपेंडेंट डायनेस्टी चल रही थी, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर एक इंडिपेंडेंट डायनेस्टी चल रही थी और इस इंडिपेंडेंट डायनेस्टी का जो रूलर था वो था दोस्त मोहम्मद। ये नाम याद रखिएगा, दोस्त मोहम्मद। अब जब ब्रिटिश फोर्सेस ने ये देखा कि रशिया वाले सेंट्रल एशिया में अटैक कर रहे हैं तो उनको ये डर लगा कि यार ये हमारे ऊपर भी अटैक कर सकते हैं, और इस कारण से पहले ही दोस्त मोहम्मद को ब्रिटिश इंडिया ने कॉन्फिडेंस में लेने की कोशिश की, लेकिन नहीं आया। और इस कारण से पंजाब की फोर्स प्लस साथ ही साथ में ब्रिटिश इंडिया की फोर्स, इन दोनों ने मिल करके अटैक कर दिया अफगानिस्तान के ऊपर में। अफगानिस्तान के ऊपर में अटैक करने के बाद में अल्टीमेटली अफगान को कैप्चर कर लिया गया, अफगान को अपने कब्जे में ले लिया गया और यहाँ पर दोस्त मोहम्मद को हटा करके इसकी जगह पर ब्रिटिशर्स ने अपना नुमाइंदा लगा दिया, अपना रिप्रेजेंटेटिव लगा दिया। अब ये जो अपना रिप्रेजेंटेटिव ब्रिटिश का था उसका नाम था शाह आलम, या फिर कह लीजिए Shah Mohammad, Shah Shuja, sorry this is Shah Shuja, ठीक है। शाह शुजा बंडा को बिठा दिया गया, लेकिन इस शाह शुजा का जनता ने, जो यहाँ की पब्लिक थी, उसने विरोध किया। जब विरोध किया तो ऑब्वियस सी बात है फिर यहाँ पर सिचुएशंस जो है वो बिगड़ जाएंगे और अल्टीमेटली फिर से दोस्त मोहम्मद को ही राजा बनाना पड़ गया।
दोस्त मोहम्मद को ही राजा बनाना पड़ गया। लेकिन इस बार जो दोस्त मोहम्मद राजा बना वो ब्रिटिश के एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव के रूप में बना। तो एक आइडिया लग रहा होगा यहाँ पर कि अफगान जो है वो एक इंडिपेंडेंट टेरिटरी के रूप में है और इस पर हमेशा एक डर है कि या तो रशिया अटैक कर सकता है या फिर ब्रिटिश इंडिया ही अटैक कर सकता है। तो इसी स्टोरी को लेकर के हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपको बना कि British sorry this Russian military threat ये एक रीज़न था। इसके अलावा ब्रिटिश का जो इंटरेस्ट सेंट्रल एशिया में था ये भी एक कारण था अफगान पर अटैक करने का। इसके अलावा अफगानिस्तान को एज अ बफर स्टेट रखना था रशिया और ब्रिटिश इंडिया के बीच में, हालांकि बाद में यही हुई भी थी। अब फर्स्ट Anglo- Afghan War के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर जो इमीडिएट रीज़न क्या है, इमीडिएट रीज़न इमीडिएट रीज़न था कि जो ब्रिटिशर्स थे इन्होंने अफगानिस्तान के इंटरनल मैटर में अटैक कर दिया था, मतलब कि जो वहाँ दोस्त मोहम्मद है उसको हटा दिया गया था वहाँ पर अटैक करके। तो ब्रिटिश रिप्लेस्ड अफगान रूलर जो दोस्त मोहम्मद था उसको रिप्लेस कर दिया किससे, शाह शुजा से, with the help of Punjab. Punjab में महाराजा रणजीत सिंह थे। और इस तरीके से इन तीनों के बीच में ट्रिपटाइट ट्रीटी साइन हो गई, जो कि अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में पूछा भी जाता है कि ट्रिपटाइट ट्रीटी किससे रिलेटेड है। तो ये ट्रिपटाइट ट्रीटी में कौन-कौन है, एक तो पंजाब हो गई पार्टी, एक हो गई ब्रिटिश इंडिया पार्टी और तीसरी हो गई अफगानिस्तान की पार्टी। अफगानिस्तान की तरफ से दोस्त मोहम्मद हो गए, ब्रिटिश के इंडिया की तरफ से जो वहाँ का रूलर है उस समय का, और लास्ट में पंजाब की तरफ से महाराजा रणजीत सिंह हो गए। ये साइन कर ली गई थी इन तीनों के बीच में। कब साइन हुई थी? 1838 में। और आप लोग को ये भी पता होगा कि 1838 के बाद से फिर पंजाब में सिख वॉर हो गए थे और अल्टीमेटली यहाँ पर जो पंजाब है उसको भी ब्रिटिश ने कैप्चर कर लिया था। तो British ultimately attacked Afghanistan in February 1839 और अल्टीमेटली अगस्त 7 1839 में अफगानिस्तान जो है ब्रिटिश इंडिया के हाथों में आ गया था। अब इसके बाद से यहाँ पर शाह मोहम्मद को, सॉरी, शाह शुजा को फिर से बना दिया गया था यहाँ का जो भी नवाब था। फिर अल्टीमेटली 1841 में अफगान की जो फोर्सेस थे वो फिर से शाह शुजा के खिलाफ जो है वो अटैक कर दी। तो बेसिकली यहाँ की जो पब्लिक थी वो बाहर के किसी भी नवाब को एक्सेप्ट नहीं करती थी। इनफैक्ट जो शाह शुजा भी है ये भी एक ब्रिटिश का ही नुमाइंदा है, इस कारण से भी जनता इसको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी। अल्टीमेटली क्या हुआ, अल्टीमेटली फिर से वॉर ब्रोक होना ही होना था। 1841 में अफगान और ब्रिटिश ने एक साइन कर लिया एक ट्रीटी, जिससे दोस्त मोहम्मद को वापस से रीस्टोर कर दिया गया, वापस से फिर से ये बना दिया गया। And British agree to evacuate Afghanistan. अब यहाँ पर दोस्त मोहम्मद जब ब्रिटिश का ही नुमाइंदा बन गया है तो अल्टीमेटली क्या हुआ, ब्रिटिश ने बोला कि ठीक है हम लोग बाहर चले जाएंगे, हम लोग जो है इसको छोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पर हुआ क्या था कि इस पब्लिक के कारण से, मतलब जो पब्लिक थी, जो जनता थी, इसके कारण से ब्रिटेन की बहुत ज़्यादा ही ह्यूमिलिएशन हो गई थी, बहुत ज़्यादा ही नाक कट गई थी। नाक कटने का मतलब ये था कि यहाँ पर लॉर्ड ऑकलैंड उस समय के गवर्नर जनरल थे और इनके टाइम पे ही 16,000 जो सोल्जर्स थे उनकी मौत हो गई थी।
इस नाक कटने के कारण ही ब्रिटेन ने अल्टीमेटली जो ऑकलैंड साहब हैं इनको वापस बुला लिया और इनकी जगह पर दूसरे गवर्नर जनरल को भेज दिया गया था। अब ये ह्यूमिलिएशन बहुत बड़ी थी। इस ह्यूमिलिएशन के बाद अल्टीमेटली एलनबरो को भेजा गया था और एलनबरो को ये पहले से ही डायरेक्शन दे के भेजा गया था कि आपको अफगानिस्तान में जो नाक कटी है उसको सही करना है, उस नाक कटने को आपको अल्टीमेटली सही करना ही होगा। तो to avenge this humiliation British forces under the direction of Lord Ellenborough annexed Kabul in 1842, but this time Dost Mohammad was reinstated as ruler of Afghanistan. Clear हो गया क्या चीज़ है। अब देखिए ये तो आपका एलनबरो साहब जब चले गए तो बात अलग है, उस समय के बाद में फिर 1878 में होती है सेकेंड Anglo- Afghan War. इस बीच में हुआ क्या, इस बीच में जो ब्रिटिशर्स हैं वो कोशिश कर रहे थे अफगानिस्तान में अपनी खोई हुई जो पावर है उसको वापस लेने की। किस तरीके से लेंगे, यहाँ पर देखिए इन्होंने कोशिश यही किया कि रशिया जो कुछ भी कर रहा है उसी के अकॉर्डिंग में ब्रिटिश इंडिया भी अपना एक्शन ले रहा था। किस कंट्री में, अफगानिस्तान में। अब यहाँ पर हुआ क्या कि अफगानिस्तान एक फ्री स्टेट के तरीके से काम कर रहा था, क्योंकि एक तरफ ब्रिटेन ने भी बोल दिया था कि ठीक है हम खाली करके जा रहे हैं, हालांकि ब्रिटेन वाले अपना नाखुश हो ही गए थे। नाखुश क्यों हो गए थे, क्योंकि इनकी नाक कट गई थी। और वहीं दूसरी ओर यहाँ पर जो राजा था उसने ये भी कह दिया कि देखो ऐसा है, हम ना रशिया की मानेंगे, हम ना इंडिया की मानेंगे, यानी ब्रिटिश इंडिया की मानेंगे, हम इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं और इंडिपेंडेंट ही हम रहेंगे। लेकिन उस समय हुआ क्या कि रशिया की जो फोर्सेस थी, एक सेकेंड, रशिया की जो बेसिकली फोर्सेस थी, इन्होंने क्या किया, अपना एक मिशन भेजा। मिशन क्यों भेजा था रशिया ने? रशिया ने मिशन इसलिए भेजा था ताकि यहाँ पर आने के बाद जो भी फॉरेन रिलेशंस है, जो भी इंटरनेशनल रिलेशंस है, दोनों कंट्री के बीच में वो सुलह हो जाए, दोनों के बीच में एक कह लीजिए कि पीसफुल रिलेशन मेंटेन हो जाए। तो हालांकि जो अफगानिस्तान का रूलर है वो नहीं चाहता था कि वह रशिया के भी रूलर को, अ, एंटरटेन करे या फिर ब्रिटिश इंडिया के रूलर को एंटरटेन करे, लेकिन फिर भी जब ये मिशन आ गया अफगानिस्तान में तो अल्टीमेटली कोर्टसी वाइज इसने इनका welcome कर लिया, कहा कि ठीक है चलो आ गए हो तो चलो मिल लेते हैं तुमसे। लेकिन ये बात ब्रिटिशर को अच्छी नहीं लगी, क्योंकि ब्रिटिशर ने जब बोला कि हम भी मिशन भेजेंगे तो उस समय अफगानिस्तान ने मना कर दिया था। हालांकि मना दोनों को ही किया गया था, लेकिन रशिया वाले फिर भी आ गए थे, तो फिर भी कोर्टसी वाइज ये जा करके मिल लिया, अफगानिस्तान का नवाब ने जा करके मिल लिया। लेकिन ये बात ब्रिटिशर को बहुत बुरी लग गई, और बुरी लगी तो क्या होगा, डबल ह्यूमिलिएशन, अटैक होना ही होना था। तो immediate reason next second Anglo Afghan war का यही बना कि immediate reason was second Anglo Afghan war was the non acceptance of British mission sent by Lord Lytton to Afghan under ruler Sher Ali. Sher Ali के ही शासन में ये काम हुआ था। अच्छा, ये ध्यान रखिएगा, जो शेर अली बंदा है ये काफ़ी स्ट्रांग था उस समय का और बहुत ही अच्छी पॉलिसीज इसकी थी।
British attacked Afghanistan in 1878 and sometimes most of Afghanistan was under British rule. तो कैप्चर कर लिया गया इसके बाद से। To stop British convoy Mohammad Yaqub Khan signed the treaty of Gandamak. अब ये ध्यान रखना है कि treaty of Gandamak ultimately sign हो गई थी अफगानिस्तान के नवाब और ब्रिटिश इंडिया के हाथ में। अब इस समय ब्रिटिश का कॉन्वॉय कौन था? मोहम्मद याकूब खान, इसको भेजा गया था और साइन हो गया था। अकॉर्डिंग टू ट्रीटी, अब इसमें कहा क्या गया कि British maintain the right to keep a British resident in the Kabul. British resident को भेज दिया गया था कि जाओ भाई तुम अपना भी काम करोगे। मतलब वहां पर बेसिकली जो भी ब्रिटिशर किसी भी अगर स्टेट को जीतेंगे, किसी राज्य को जीतेंगे, तो वहां पर ये अपना एक रिप्रेजेंटेटिव भेज देते थे कि ये यहीं रहेगा, देखेगा, यहाँ की जो भी पॉलिटिकल सिचुएशन है उसको देख करके हमें बताता रहेगा। सेम वही काम यहाँ पर ब्रिटिशर के भी द्वारा किया गया। लेकिन अब यहाँ पर क्या है, जिस तरीके से लोग पब्लिक रिवोल्ट की थी, क्या सेम फिर से नहीं कर सकती है क्या? इनफैक्ट फिर से भी रिवोल्ट किया जाता है। तो सेकेंड Anglo- Afghan War के बाद में क्या मैथ्स चल रही है? तो सेकेंड Anglo- Afghan War के बाद में एक ब्रिटिश रेजिडेंट जिसका नाम था मेजर कैवेगनरी, इनको पहुंचा दिया गया था अफगानिस्तान में। लेकिन पब्लिक अगेंस्ट में थी कि भाई तुम किसको बिठा दिए हो, बिना मेरी मर्जी के बिठा दिए हो। तो यहाँ पर फिर से क्या है कि जो अफगानिस्तान की मॉब थी उसने इस रिप्रेजेंटेटिव को मार दिया। मार दिया तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बिगड़ ही जाएगी। ब्रिटिशर को अच्छा नहीं लगेगा कि यार ये क्या हो गया है। तो अगेन वॉर लाइक सिचुएशन जो होती है फिर से प्रिवेल हो गई थी अफगान रूलर और ब्रिटिश के बीच में। Mohammad Yaqub surrendered before British and was sent to jail. इसके बाद से मोहम्मद याकूब के बाद में कौन अगला राजा बना? अगला राजा बनता है दोस्त मोहम्मद का ही ग्रैंड सन है जिसका नाम है अब्दुल रहमान। इसे नया रूलर बना दिया गया था अफगानिस्तान का। Abdur Rahman pledged to maintain foreign relation only with the Britishers. इसने ये कह दिया कि ठीक है, हम खाली आपसे ही रिलेशन रखेंगे, ना रशिया से रखेंगे, ना पर्शिया से रखेंगे, ना सेंट्रल एशिया से रखेंगे, ना किसी से रखेंगे। मतलब कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो इन्होंने, ब्रिटिशर ने बड़ा अच्छा मास्टर स्ट्रोक बना लिया कि हम तुम पर अटैक नहीं कर रहे हैं, फिर भी तुम हमारे कब्जे में आ चुके हो। क्लियर हो गया क्या तरीका अपनाया गया। अब इसके बाद से हमारे पास थर्ड Anglo- Afghan War आती है। थर्ड Anglo- Afghan War, इस दौरान में क्या हुआ था कि रशियन रिवोल्यूशन हो चुका था, जार की गवर्नमेंट गिर चुकी थी, बोल्शेविक गवर्नमेंट आ चुकी थी, या फिर सिंपली कहिए कि यहाँ पर अब कम्युनिस्ट की गवर्नमेंट आ चुकी थी। So Afghanistan demanded full independence from Britisher. अब यहाँ पर देखिए अब्दुल रहमान, अब्दुल रहमान के बाद अब्दुल रहमान का लड़का जिसका नाम था हबीबुल्लाह, हबीबुल्लाह को असासिनेट कर दिया गया था 1919 में। हबीबुल्लाह का लड़का फिर अमनतुल्लाह ये बन गया राजा। तो बेसिकली हो क्या रहा है ये थोड़ा क्रोनोलॉजी समझिए। यहाँ पर क्या है कि अब्दुल रहमान है, अब्दुल रहमान के बाद इनका लड़का बनता है हबीबुल्लाह, ठीक है, हबीबुल्लाह।
हबीबुल्लाह के बाद इनका लड़का बनता है जिसका नाम है अमनुल्लाह, अमनुल्लाह, ठीक है, तो ये बन जाता है। अब जब अमनुल्लाह बनता है राजा तो ये क्या करता है, ब्रिटिश के खिलाफ में जंग छेड़ देता है। This war ended with the truce established between Afghan force and British ruler in 1999. With this truce, Afghan gained its independence from British in foreign affair and Durand Line was accepted as British boundary between Afghanistan and British India. और इस तरीके से जो डूरंड लाइन है वो फ्रेम में आ गई थी। तो ये तरीका अपनाया गया था। इस पूरे के पूरे वॉर के दौरान में ऑब्वियस सी बात है ब्रिटिश इंडिया ने इस, अ, अफगानिस्तान को कैप्चर कर लिया था। कैप्चर करने के बाद में पूरी की पूरी जो फॉरेन रिलेशंस है वो ब्रिटिश इंडिया के हाथ में आ गई थी। अब अफगानिस्तान के रूलर को यानी कि अमनुल्लाह को अगर कोई भी या किसी भी देश के साथ में कोई भी रिलेशन मेंटेन करना था तो सबसे पहले इन्हें ब्रिटिश से पूछना था। तो अब जो पपेट गवर्नमेंट थी वो पूरी तरीके से ब्रिटिश कंट्रोल्ड गवर्नमेंट हो गई थी अफगानिस्तान में। तो एक तरीके से कह सकते हैं अफगानिस्तान अब पूरी तरीके से ब्रिटिश इंडिया के कब्जे में आ चुका था। क्लियर हो गया क्या है? सो ये बेसिकली हमारी Anglo- Afghan War है, इसके बारे में है। इससे ज़्यादा देखिए डिटेल में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको तीन ही चीज़ें पढ़नी है कि ये क्या है, जो Anglo- Afghan War है ये क्या है, क्यों हुआ था, यानी कि रीज़न आपको जानने की ज़रूरत है, और आपको कॉन्सिक्वेंस जानने की ज़रूरत है। बस यही तीन आपको जानना है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ट्रीटी ऑफ गैंडामैक। यही ट्रीटी ऑफ गैंडामैक आपको जानने की ज़रूरत है। इसके अलावा किस ब्रिटिश ऑफिसर ने कौन सी पॉलिसी अपनाई, कैसे किया, ये बिल्कुल भी रिक्वायर्ड आपके लिए नहीं है। डिटेल में आप जाएंगे, इंटरेस्टिंग है, आपको अच्छा लगेगा, पढ़ते जाएंगे, बट एग्जामिनेशन के लिए रिलेवेंट नहीं है, इसलिए आपको थोड़े इमोशन को रोकिएगा। इस चैप्टर में बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, because these are not relevant obviously. आगे हम बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं हम लोग जरा Anglo- Afghan War, Anglo- Nepal War के बारे में। अब हम लोगों ने यहाँ पर ऊपर में बात कर रखा है कि नेपाल की टेरिटरी कैसी है। तो नेपाल की टेरिटरी को एक बार वापस से अगर देखा जाए, कलर को जरा चेंज करके, तो ये है नेपाल। इस नेपाल के टेरिटरी में देखेंगे तो ये पूरी टेरिटरी नेपाल की है, यानी कि जो आज की डेट का अभी फ़िलहाल का जो हमारा उत्तराखंड है या हिमाचल प्रदेश है वो सिक्किम का इलाका हो गया, और खुद नेपाल का इलाका, ये पूरा का पूरा नेपाल का ही इलाका हुआ करता था उस समय। तो हिमाचल प्रदेश का एरिया हो गया, वन सेकेंड, हिमाचल प्रदेश का एरिया हो गया, उत्तराखंड का एरिया हो गया, नेपाल जो प्रेजेंट डे नेपाल है वो इलाका हो गया, और सिक्किम का इलाका, ये पूरा मिल करके जो है वो नेपाल की टेरिटरी बनाता है। यहाँ पर भी देखिए हिंदू रूलर थे बेसिकली, यहाँ पर भी हिंदू राजा ही थे। इस हिंदू राजा में बेसिकली जो यहाँ पर डायनेस्टी चलती थी वो डायनेस्टी का नाम था शाह डायनेस्टी। तो this is Shah dynasty.
इस शाह डायनेस्टी के ही कुछ लोग अपने आप को रानाज बोलते थे, तो रानाज की भी बेसिकली डायनेस्टी होती है और ये रानाज बेसिकली यदुवंशी हैं। सो they are Yaduvanshis, ठीक है, यदुवंशीज हैं। और इनका मेन काम क्या होता है, एग्रीकल्चरल वर्क। तो ये एग्रीकल्चरल वर्क ही करते थे। अगर यहाँ पर बात किया जाए ओवरऑल सेंस में कि यहाँ की डायनेस्टी किस तरीके से काम करती थी, तो यहाँ पर देखिए फ्यूडल सिस्टम था। This is feudal system, सामंती व्यवस्था, फ्यूडल सिस्टम। फ्यूडल सिस्टम में क्या होता था कि हर एक इलाके में अपने एक फ्यूड्स बना दिए जाते थे, सामंत बना दिए जाते थे, एक तरीके से समझ लीजिए गवर्नर रख दिए जाते थे। और ये लोग क्या है, ये लोग क्या करते थे, सबको इकट्ठा करते थे, रिवेन्यू वगैरह कलेक्ट किया करते थे, और साथ ही साथ में जो चीज़ें हैं, चीज़ों का मतलब कि एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह ये मेंटेन करके रखते थे। क्लियर हो गया क्या करते थे, ठीक है। अब देखिए और क्या कर रहे हैं। अब देखिए हुआ क्या था नेपाल में, नेपाल का जो राजा था इसकी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी थी। ये कहा कि चलो ठीक है एक्सपेंशन करते हैं। एक्सपेंशन करने के दौरान में अब कहाँ कहाँ ये जा सकता है, देखिए ये है, मान लेते हैं कि नेपाल, ऊपर है आपका चाइना, तो this is China, लेकिन चाइना ने अपनी टेरिटरी को बड़ी स्ट्रॉन्ग करके रखी थी, तो ऊपर अटैक कर पाना ये पॉसिबल नहीं था। तो अब इसके पास पावर थी कि ये अटैक कर सकता था इंडिया में, नॉर्थ साइड में इंडिया में। तो इंडिया में जैसे ही अटैक करता है, इंडिया में अटैक करने का मतलब यही जो हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड वाले एरिया के साइड से पंजाब में अटैक किया जाता है नेपाल के द्वारा। और नेपाल और पंजाब में पटता भी नहीं था, दोनों के बीच में जो होती है बनती नहीं थी, अनबन थी दोनों के बीच में। तो जैसे ही नेपाल की गलती यही थी कि उसने एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी अपनाई और पहला बंदूक की गोली इसी ने चलाया। बंदूक की गोली का मतलब कि यहाँ पर पहला अटैक नेपाल के द्वारा ही कराया गया है। अब ब्रिटिशर तो ये चाहते ही थे कि पहले अटैक करे नेपाल तो हम लोग भी उसको सिखाया जाए। तो इनको ब्रिटिशर को क्या क्या ज़रूरत थी, बहुत सारी चीज़ें थी। अब जैसे कि रिसोर्सेज हो गए, इसके अलावा ठंडे इलाके यहाँ पर इन्हीं के पास पड़े हुए हैं, नेपाल के ही पास, टेरिटरी नहीं आ गई, फिर निगोसिएशन कराया जा सकता था, और मेन इंपॉर्टेंटली यहाँ पर सबसे ज़्यादा है वो है पैसा। तो अच्छा खासा एक्सटॉर्शन मनी ये वसूल लेते थे जब भी कहीं पर वॉर होती थी, और as part of the war compensation ये लोग अच्छा खासा अमाउंट वसूल लेते थे। और सेम यही काम इन्होंने ब्रिटिश, ब्रिटिश वालों ने नेपाल में भी किया। नेपाल ने जैसे अटैक किया वैसे ही इन्हें ब्रिटिश ने रिटेलिएट किया और नेपाल को हरा दिया गया। हराने का मतलब काठमांडू तक हरा करके लेकर के गए थे। और जैसे ही काठमांडू के आगे सेना बढ़ रही थी वैसे ही जो नेपाल का, अ, राजा था, किंग था, उसने सीधे ट्रिटी साइन कर लिया। और ट्रिटी साइन करने के बाद में अल्टीमेटली ब्रिटिशर की जो जो डिमांड्स थी उन सबको फुलफिल करना इनकी मजबूरी बन गई थी। तो ये थी पूरी की पूरी नेपाल की एक overall short summary. One by one करके चीज़ों को देख लें तो Anglo Nepal war was fought between Nepalese army on the one side and British army on the other side. अब यहाँ पर क्या है, कौन-कौन से इलाके हैं, पटियाला का इलाका, गढ़वाल का इलाका और सिक्किम का इलाका, ये मिल करके लड़ा गया था। अच्छा, यहाँ पर जो सिक्किम का इलाका है ये छोग्याल डायनेस्टी के अंतर्गत था। एक्चुअल में जो छोग्याल्स थे, this is Chogyal, Chogyals जो थे बेसिकली ये फ्यूड थे उस समय जब नेपाल के अंडर में थे।
रीज़न अगर बात करें बैटल का क्या क्या है, to exploit the rich natural resource of forest in Nepal. इसके अलावा British want to take economic relation with Tibet but it was not possible. Tibet के साथ में ये रिलेशन मेंटेन करना चाहते थे लेकिन गलियारा नहीं मिल पा रहा था। इनफैक्ट गलियारे के लिए उन्होंने डिमांड भी की थी तो नेपाल ने माना नहीं था, सुना नहीं था। तो ये एक पैसेज चाहते थे through Nepali territory for which Nepal was not in favour. इसके अलावा क्लाइमेट ऑफ नेपाल ये ब्रिटिशर को काफ़ी ज़्यादा सूट कर रही थी क्योंकि ये टेम्परेट इलाका था, तो टेम्परेट इलाके में ही ये लोग बेसिकली इनकी बॉडी ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है। तो they found the tropical climate of India to be more oppressive. Immediate reason के बारे में अगर बात करें तो देखिए टेरिटरी ऑफ बुटवल और जो सिवराज है यहाँ का जो रूलर था उसने अटैक कर दिया था और इस समय शासन चल रहा था लॉर्ड हेस्टिंग का। अल्टीमेटली वॉर स्टार्ट हो गया था 1814 में और दो साल तक लगभग चला था और अल्टीमेटली ट्रीटी ऑफ सुगौली के द्वारा ये वॉर जो है वो ख़त्म कर दिया गया था। ट्रीटी ऑफ सुगौली साइन कर ली गई थी। क्या टर्म्स हुए थे? सीधी सी बात है, ब्रिटिश ने जीता है तो अपने फेवर में ही टर्म लिखेंगे। इन्होंने गढ़वाल का इलाका, कुमाऊं का इलाका और सिक्किम का इलाका अब ब्रिटिश कंट्रोल में मांग लिया। हालांकि सिक्किम को बाद में लिया नहीं गया था, बट फिर भी जो हिमाचल प्रदेश, कुल्लू मनाली, डलहौजी, धर्मशाला, ये सब जितने भी इलाके आप लोग जानते हैं आज की डेट में हिल स्टेशंस हैं, वो सब पहले नेपाल में थे लेकिन फिर अब ब्रिटिश इंडिया में आ चुके थे, कैप्चर कर लिया गया था basically. Nepal accepted British resident at Kathmandu. हराए हैं तो अपना एक नुमाइंदा बिठाएंगे ही बिठाएंगे, तो काठमांडू में इन्होंने बिठा दिया। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर बड़ी इंटरेस्टिंग थी, नेपाल जब, नेपाल वाले जब लड़ रहे थे तो नेपाल में क्या है कि गोरखास बेसिकली लड़ रहे थे और गोरखास की जो बैटल कंपिटेंसी है या फिर आप बोलिए कि जो जिस तरीके से वो लड़ रहे थे, जो स्किल थी बेसिकली, उससे देख करके जो ब्रिटिशर थे बड़े ज़्यादा ही इन्फ्लुएंस हो गए। इन्फ्लुएंस होने के कारण से इन्होंने कहा कि ठीक है, अब ब्रिटिश आर्मी में एक गोरखा की भी बटालियन होगी और तब से ब्रिटिश इंडिया में और इनफैक्ट इंडिया दोनों ही जगहों पर आज भी गोरखा बटालियन है। उसके लिए एक सर्टिफिकेट चाहिए होता है। If you are Gorkha then obviously you can, you can recruit, you can be recruited in that, um, battalion. In fact एक बहुत ही अच्छा कथन है, कहा जाता है कि अगर किसी बंदे को डर नहीं लग रहा है तो या तो वो झूठ बोल रहा है या फिर वो गोरखा बटालियन से है। तो ये काफ़ी अच्छी एक इंटरेस्टिंग सी बात कही गई है। क्लियर? अच्छा, Nepal was debarred to allow any European in its service. तो ये कह दिया गया था कि ये कोई भी यूरोपियन को अपने नहीं रख सकते हैं, रख, मतलब रिक्रूट नहीं कर सकते हैं। कॉन्सिक्वेंस ऑफ द ट्रीटी के बारे में बात किया जाए तो सिंपल सी बात है, पूरा ब्रिटिश एम्पायर जो है वो हिमालय तक पहुंच चुका था। गोरखा ने अठारह सौ सत्तावन में जो लड़ाई हुई थी उसको रोकने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इसके अलावा सेंट्रल एशिया तक जाने के लिए अब नया रास्ता मिल चुका था और वो भी तिब्बत तक जाने के लिए नेपाल के थ्रू रास्ता मिल गया था। तो ये थी बेसिकली नेपाल की स्टोरी। अगेन इससे ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी डिटेल में हम लोग ऑलरेडी चर्चा कर लिए हैं।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो रूल आता है वो आता है Anglo- Tibet का रिलेशन। तिब्बत के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है कि इसकी टेरिटरी क्या है। तो तिब्बत एक, अगर बात किया जाए तिब्बत क्या था, तो तिब्बत एक स्पिरिचुअल स्टेट था। स्पिरिचुअल स्टेट, बुद्धिज़्म फॉलो की जाती थी और यहाँ पर स्टेट का कोई एक तरीके से दबाव नहीं होता था, ठीक है। तो दबाव नहीं होने का मतलब कि प्योरली स्पिरिचुअल स्टेट था, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं थे। और यहाँ पर दलाई लामा ही थे जो बेसिकली स्टेट को चलाते थे, दलाई लामा चलाते थे, बट वो भी फ्रीली चलाते थे, स्पिरिचुअल बेसिस पर ही चलाते थे। कोई राजा नहीं, कोई राष्ट्रपति नहीं, कोई प्रधानमंत्री नहीं, कोई गवर्नमेंट नहीं, only a spiritual control, that was the main idea of this Tibet. तो तिब्बत एक ऑटोनॉमस स्टेट था and it was situated beyond in the Himalayas. अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो यहाँ पर बुद्धिज़्म की जो एक शाखा है, जो जैसे बुद्धिज़्म के कई सारे आ, कह सकते हैं सेक्ट बन गए हैं, डिवाइड हो गए हैं, तो यहाँ पर जो बुद्धिज़्म फॉलो की जाती है वो तारा देवी को पूजा जाता है, तारा देवी, ठीक है। छोटा सा पार्ट है, may be art and culture में आप लोग को हेल्प करे, तो तारा देवी को बेसिकली ये लोग पूजते हैं, ठीक है। तो it always remain under the control of Buddhist ruler who happen to be their spiritual leaders also. Warren Hasting ने एक कॉमर्शियल मिशन भेजा था जॉर्ज बोगले के अंडर में लामा को, and Tibetans invaded and repulsed from Sikkim in 1887। Thereafter the boundary between India and Tibet was settled in 1890। तो एक तिब्बत को लेकर के बाउंड्री डिस्प्यूट हुआ था सिक्किम को लेके, इतना ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी ध्यान रखने की बात है। फिर उसके बाद से लॉर्ड कर्जन साहब आते हैं और इन्होंने 1905 में कर्नल यंग हस्बैंड को भेजा गया था तिब्बत में, ताकि फोर्स किया जा सके किसी ट्रीटी के लिए। लेकिन फिर अल्टीमेटली जो होता है दलाई लामा पहले तो रेसिस्ट करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली फिर लासा ट्रीटी साइन हो जाती है और according to the treaty British control trade and centres which were established in the Tibet. तो ये छोटा सा पार्ट है तिब्बत के साथ में रिलेशन में। केवल और केवल याद क्या रखना है आपको, केवल ध्यान यही रखना है कि लॉर्ड कर्जन के टाइम पर कर्नल यंग हस्बैंड ने लासा ट्रीटी के थ्रू अल्टीमेटली तिब्बत के साथ में रिलेशन मेंटेन कर लिया था। इससे ज़्यादा आपको जानने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। अब हमारे पास लास्टली आ जाते हैं म्यांमार के साथ में रिलेशन। तो म्यांमार के साथ में रिलेशन फटाफट हम लोग डिस्कस कर लिया जाए। बर्मीज़ के साथ में अगर बात किया जाए तो देखिए बर्मीज़ के साथ में एक बार फिर से ज़रा हम लोग मैप देख लेते हैं ताकि आइडिया लग जाएगा आपको। तो देखिए ये हमारा था जो नॉर्थ ईस्ट का पार्ट था, इसके बाद से ये इलाका जो है वो इंडिया का है, ठीक है। तो यहाँ पर ये अहोम है, हम लोगों ने ऑलरेडी बात कर रखा है, this is Ahom. नीचे का जो पार्ट था वो इंडिपेंडेंट था, इसी तरीके से नागालैंड वाला पार्ट भी इंडिपेंडेंट था, ये नागालैंड हो गया और ये आपका मणिपुर वगैरह वाला एरिया हो गया और यहाँ पर है आपका म्यांमार। म्यांमार देखिए दो पार्ट में बटा हुआ था, एक था जो नॉर्थ म्यांमार था और दूसरा था जो साउथ म्यांमार था, ठीक है।
अब देखिए म्यांमार में हुआ क्या, ये भी इंडिपेंडेंट था, इंडिपेंडेंट डायनेस्टी के रूप में ये भी चल रही थी। यहाँ पर इनकी भी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी हो गई थी। एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी में इनके पास ऑप्शन क्या था, सियाम को अटैक करना। सियाम को इन्होंने अटैक भी किया, लेकिन सियाम पर जैसे ही अटैक किया वैसे ही चाइना से सियाम ने रिलेशन मेंटेन कर लिया और चाइना ने दबाव दे करके अल्टीमेटली इस एरिया को प्रोटेक्ट कर लिया। अब म्यांमार के पास ऊपर जाने का भी ऑप्शन नहीं था और नीचे जाने का भी ऑप्शन नहीं था, तो इन्होंने क्या है अटैक किया अब इंडिया के इस मणिपुर वाले पार्ट पर। हालांकि ये जो मणिपुर का पार्ट है प्योरली इंडिपेंडेंट था, यहाँ पर कोई भी रिलेशन नहीं था। लेकिन अब मणिपुर पर अटैक करने के बाद में इनको ये डर लगा कि अब ये हमारा जो अहोम है, ब्रिटिश इंडिया का जो अहोम राज्य है जहाँ पर चाय वगैरह की खेती कराते थे ये लोग, उस पर भी एक थ्रेट आ रहा था। सीधी सी बात है, ब्रिटिश अब क्या करेंगे, अटैक हुआ, अटैक हुआ तो ये अपने सॉवरेनिटी पर अटैक मानेंगे और अल्टीमेटली इस चीज़ को रेसिस्ट करेंगे। तो यहाँ पर as part of the resistance इन्होंने फोर्स भेजी। किन्होंने? इंडियन, ब्रिटिश इंडिया ने फोर्स भेजी। अब ये जो फोर्स भेजी जा रही है ये ध्यान रखिएगा 1824 के दौरान की कहानी है और यहाँ से कहानी एक कनेक्ट करेंगे अभी हम लोग। इन्होंने क्या किया, जो कैलकाटा है, कैलकाटा है यानी कि बंगाल है, यहाँ से एक फोर्स भेजा, पहली फोर्स भेजी। फिर अहोम से इन्होंने लैंड के थ्रू न जा करके समुद्र के थ्रू जा करके अटैक करवाया और इसके अलावा मद्रास साउथ इंडिया से भी इन्होंने अटैक करवाया। तीन तरफ से अटैक हुए और म्यांमार की हालत ख़राब हो गई। म्यांमार तीनों साइड से जब आर्मी ने अटैक किया, ब्रिटिश की आर्मी ने अटैक किया, तो अल्टीमेटली म्यांमार ने घुटने टेक दिया और म्यांमार फिर हार गया। लेकिन यहाँ से देखिए दो केस है जो आपको ध्यान रखना है। एक तो पहला केस यही है कि म्यांमार हार गया था, तो म्यांमार हार जाएगा तो अभी म्यांमार के साथ में क्या कुछ हुआ वो तो हम लोग बात करेंगे ही करेंगे। दूसरा, यहाँ पर जब अटैक करने के लिए कहा गया था इंडियन आर्मी को, तो यहाँ पर जो इंडियन सिपाहीज थे इन्होंने बोला कि हम लोग समुद्र में नहीं जाएंगे, अगर हम लोग समुद्र में जाएंगे, अगर ओशियन के थ्रू जाएंगे तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। और उस समय एक रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सिटी थी कि अगर आप समुद्र क्रॉस कर लेते हैं तो आपकी मौत हो जाएगी और बेसिकली आपको रिलीजन से बाहर निकाल दिया जाएगा, धर्म से बाहर भी निकाल दिया जाएगा। और इस कारण से यहाँ सैनिकों ने, जो सिपाहीज थे, कहाँ के, बैरकपुर के, बैरकपुर कहाँ पर है, बैरकपुर है आपका कैलकाटा बंगाल में। तो बैरकपुर की जो छावनी थी, बैरकपुर के जो सिपाही थे, उन्होंने मना कर दिया था। लेकिन बाद में ब्रिटिशर ने एक नियम निकाल दिया था कि नहीं, जो भी लोग हैं उनको जाना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली ये एक इशू भी क्रिएट हुआ था और यही 1824 का इशू धीरे धीरे आगे बढ़ के 1857 का बहुत बड़ा इशू, बहुत बड़ा रिवोल्ट ये आगे आया था। किस तरीके से आया था ये सारी चीज़ें हम लोग बातें करेंगे 1857 में। लेकिन फिर भी ये सिपाही का जो अटैक हुआ था, रेसिस्टेंस हुआ था, वो भी आपको ध्यान रखना है। अल्टीमेटली खैर म्यांमार की यहाँ पर जो फोर्स है वो हार गई थी।
जब भी हारेंगे होगा क्या, मणिपुर का इलाका मिल गया वापस से ब्रिटेन को। हालांकि ये इंडिपेंडेंट था लेकिन अब ये ब्रिटिश इंडिया के कंट्रोल में आ गया था। अब इसको ब्रिटिश से काफ़ी फ़ायदा हो गया, जंगल मिल गए, टिम्बर इंडस्ट्री इनकी एकदम बेहतरीन तरीके से चल गई और इनको म्यांमार में भी टिम्बर इंडस्ट्री यानी कि जो वहाँ के फॉरेस्ट हैं, अराकान योमा के जो फॉरेस्ट हैं, वो भी कब्जे में ले लिया गया था। हालांकि साउथ साउथ म्यांमार को ही ब्रिटेन ने कब्जे में लिया था पहले, लेकिन बाद में अटैक करके थर्ड बर्मीज वॉर तक नॉर्थ के भी दिस, uh, म्यांमार को कैप्चर कर लिया गया था। हराएंगे अगर तो सीधी सी बात है, अपना एक बंदे, अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को म्यांमार में रखेंगे ही रखेंगे। इसको रखने के साथ ही साथ में इन्होंने कहा कि अब ब्रिटेन की जो ट्रेडर्स हैं, मर्चेंट्स हैं, वो अब म्यांमार से भी ट्रेड करेंगी। और ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली दोनों के बीच में तीन वॉर कराती हैं। किसके किसके बीच में? एंग्लो और म्यांमार के बीच में। तो अगर फटाफट पढ़ लिया जाए तो English ambitions of exploiting Burma commercially through the acquisition of political power brought them in conflict with Burma kingdom. हुआ क्या था, 1824 से 26 के दौरान में लॉर्ड एमहर्स्ट ने, इन्होंने डिक्लेयर कर दिया वॉर बिटवीन बर्मा एंड जो, अ, महाबंदुलिया है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है कि म्यांमार के ही आर्मी के साथ में इन्होंने अटैक कर दिया था। तो बर्मीज जनरल जो है वो डिफीट हो गया और अल्टीमेटली बैटल ऑफ दोनाबेन में ये मारा गया था। बैटल का नाम याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, फिर से बता दिया जा रहा है। लेकिन अल्टीमेटली एक ट्रीटी साइन होती है और उस ट्रीटी का नाम है ट्रीटी ऑफ यंदाबू। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रीटी है, इस ट्रीटी का नाम याद रखिएगा, treaty of Yandabo. It was signed by which a British resident was stationed in Burmese capital. तो बर्मी के कैपिटल में वहाँ पर ले जाकर के एक बंदे को बिठा दिया गया था। बिठाने के अलावा यहाँ पर क्या हुआ, मणिपुर का इलाका मिल गया था ब्रिटेन को। दूसरा, इसके अलावा फॉरेस्ट मिल चुके थे, अराकान योमा मिल चुका था, this is Arakan Yoma भी मिल चुका था। इसके अलावा और क्या हो रहा था अराकान योमा के बाद, इसके अलावा और भी क्या चीज़ें मिल गई, इसके अलावा चीज़ें आपको मिल गई थी मणिपुर, म्यांमार का दिस, म्यांमार का फॉरेस्ट मिल गया, म्यांमार का फॉरेस्ट। इससे क्या है, इनके टिम्बर इंडस्ट्री एकदम चमक गई थी, टिम्बर इंडस्ट्री, ठीक है। तो ये सब इलाके इनको मिल गए, ठीक है। साथ ही साथ में ट्रेड करने का भी इन्होंने फरमान जारी कर दिया कि ट्रेड भी अब ब्रिटिशर यहाँ से कर सकेंगे। लेकिन बर्मा वाले क्या करेंगे, एक बार तो हार गए, फिर धीरे धीरे फिर से हिम्मत जुटाएंगे और किसी तरह से वापस से बर्मीज जो ब्रिटिश के लोग बर्मा में आके रखे उनको भगाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर अल्टीमेटली रेसिस्टेंस फिर से आना शुरू हुआ बर्मा में अगेंस्ट द ब्रिटिश फोर्सेस। तो main reason behind the conflict of this second Anglo Burmese war was the operation of English merchant settled in Burma by Burmese officials and Rangoon. तो यहाँ के जो बर्मीज ऑफिशियल थे उन्होंने रोकना वगैरह शुरू किया। अल्टीमेटली लॉर्ड डलहौजी 1853 के दौरान में फिर से सेकेंड वॉर डिक्लेयर कर देता है अगेंस्ट बर्मा और उसके टेरिटरी के लेकर के। अब इसके टेरिटरी में देखिए अलग-अलग नाम है, जैसे कि मार्ताबेन, रंगून, प्रोम और पेगू। नाम याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, अगर आप बिल्कुल इंटरेस्टेड हो तभी केवल रखिएगा, अदरवाइज कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिग्निफिकेंट नहीं है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से।
तो अल्टीमेटली फिर क्या होता है, फिर हरा दिया जाता है, तो म्यांमार की फोर्सेस फिर से हार जाती हैं। लेकिन फिर अल्टीमेटली क्या करती है, म्यांमार जब हार जाता है तो ये क्या करता है, बाहर के जो कंट्रीज़ हैं जैसे कि इटली हो गया या फ्रेंच हो गया, इन लोगों के साथ में फिर ये रिलेशन मेंटेन करते हैं कि भाई तुम लोग भी आ जाओ, कम से कम इस ब्रिटिश वाले फोर्सेस को तो हटाओ यहाँ से। तो बर्मीज जो किंग था इसने ट्रेड कंसेशंस अलाउड कर दिए थे फ्रेंच और इंग्लिश कंपनी पर फाइन इंपोज करना शुरू कर दिया गया और अरेस्ट भी कर लिया। अब होगा क्या, उस समय है लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन ने फिर अगेन फोर्स भेजी देगा, तो English army march on Burma and occupied the capital Mandalay. As the result king of Burma was imprisoned, उसको इम्प्रिजन कर लिया गया और जो बाकी पूरा बर्मा है वो ब्रिटिश एम्पायर का ही पार्ट मान लिया गया। तो पहले साउथ बर्मा ही केवल और केवल पार्ट बना था, लेकिन बाद में पूरा बर्मा अब ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बन चुका था। ब्रिटिश इंडिया का पार्ट ये कब तक रहा, 1935 तक ये ब्रिटिश इंडिया का पार्ट रहा था। 1935 में हुआ क्या कि जो इंडिया की कांग्रेस थी उसने प्लस साथ ही साथ में बर्मा ने, इन दोनों ने मिल करके ये कहा कि चलो ठीक है इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल चला देते हैं। तो जब ये देखा गया कि बर्मा वाले बड़े स्ट्रांग तरीके से इंडिया का साथ दे रहे हैं तो अंग्रेज क्या करेंगे, कहेंगे चलो ठीक है इसको हटाओ। तो बर्मा को सेपरेट कर दिया गया। In 1935 government of India act, Burma was separated from India. Freedom movement of Burma reached a new height and under leadership of Aung San Suu Kyi, और अल्टीमेटली 1948 में बर्मा जो है वो इंडिपेंडेंस प्राप्त कर लिया। तो ये थी बेसिकली पूरी नेबरिंग स्टेट के साथ में रिलेशन और उसकी कहानियाँ। बाकी इन सारी कहानियों से आपको इंटरनेशनल रिलेशंस में काफ़ी मदद मिलेगी, क्योंकि इंटरनेशनल रिलेशंस जब भी आप पढ़ते हैं, चाहे वो बर्मा का हो यानी म्यांमार का या नेपाल का या फिर अफगानिस्तान का, बेसिक्स अगर आपको पता रहेंगे तो आगे की स्टोरी आपको समझने में भी आसानी होगी और आपको इंटरेस्ट भी आएगा। और प्लस जब भी आप एग्जामिनेशन में आंसर लिख रहे होंगे तो you can use the history of these states as part of the introduction. तो ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली आप लोग कर सकेंगे। अगर आपको कोई डाउट रहेगा तो फिर अगेन अपने डाउट को ईमेल के थ्रू या टेलीग्राम के थ्रू आप भेज सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल और टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, उनको आप ज्वाइन करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। बाकी मटेरियल के लिए या फिर वीडियोस, अदर वीडियोस के डिस्कशन के लिए, उनको वॉच करने के लिए, उनके एक्सेस के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं यूट्यूब पर ज्वाइन बटन को क्लिक करके, और वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको एक वीडियो मिल जाएगी, उसके थ्रू आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.